Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही सरल डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। ये डिज़ाइन बनाने में इतनी इजी है कि इसे बिगनर्स भी आसानी से बना सकते हैं और इस डिज़ाइन को आप किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट जैसे कि बच्चों के sweater, frock, shawl, cardigan, koti, jacket सभी में आसानी से डाल सकती हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो हम फंदे डालेंगे वो सिक्स के मल्टीपल्स में डालेंगे। ये देखिए, ये सिक्स फंदों की डिज़ाइन है। ये six, one two three four five six, six के मल्टीपल्स में हम फंदे डालेंगे और थ्री फंदे हम एक्स्ट्रा रखेंगे। यहाँ पर मैंने फिफ्टीन फंदे डाले हैं। टू रो का बॉर्डर बिना है जो कि दोनों ओर से सीधे सीधे फंदों से बनाया गया है। बॉर्डर बनाने के बाद राइट साइड से मैंने ये डिज़ाइन स्टार्ट की है। ये डिज़ाइन फोर रो की है। इस डिज़ाइन की सबसे खास बात यह है कि इस डिज़ाइन में जो हम ऊन लगाते हैं वो डबल नहीं चलते हैं। इसमें आप एक कलर से टू रो बनाएंगे, फिर दूसरे कलर से टू रो बनाएंगे, इसलिए इस डिज़ाइन में ऊन के उलझने का भी डर नहीं रहता है। फ्रेंड्स, डिज़ाइन शुरू करने से पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को दबाएं जिससे कि आपको मेरे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अगर आपको मेरी ये डिज़ाइन पसंद आती है, इस डिज़ाइन को बनाने का ढंग अच्छा लगता है, समझाने का ढंग अच्छा लगता है, तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, कमेंट करें और अपने साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें। यहाँ पर फोर फोर रो बना करके दो बार डिज़ाइन मैं बना चुकी हूँ और अब आपके लिए फिर से मैं डिज़ाइन बनाने जा रही हूँ। बॉर्डर के बाद हमने ये सेकंड कलर लगाया है और इसी से हम डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करेंगे। डिज़ाइन हमारी राइट साइड से शुरू होगी। किस तरह से शुरू होगी, क्या करेंगे हम, ये हमारा कलर है, ये हमारे दूसरे कलर का ऊन है और इस ऊन से हम तीन फंदे ये सीधे बनाएंगे। ये एक, दो और ये तीन, तीन फंदे हम सीधे बना लेंगे। इसके बाद क्या करेंगे, ये यहाँ पर तीन फंदे सीधे हैं, इनमें पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, इसके बाद वाला फंदा हम सीधा बुन लेंगे और फिर हम फंदा स्लिप कर लेंगे। इस तरह से ये हमारी छः फंदों की डिजाइन हो जाएगी। छः फंदों की डिजाइन में हमें क्या करना है, पहले तीन फंदे सीधे बुनने हैं, एक फंदा स्लिप करना है, एक फंदा सीधा बुनना है, फिर एक फंदा स्लिप करना है। इन छः फंदों की डिजाइन को हमें बार बार रिपीट करना है। अब देखिए फिर से हम रिपीट कर रहे हैं। पहले हम ये तीन फंदे बुनेंगे, ये एक सीधा, दूसरा सीधा और ये तीसरा सीधा फंदा। तीन फंदे हमने सीधे बना लिए हैं। अब इन तीन फंदों को रिपीट करना है। पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, दूसरा फंदा हम सीधा बुन लेंगे और तीसरा फंदा हम स्लिप कर देंगे। ये हमारी सिक्स रो की ये डिजाइन हमने रिपीट कर दी है। अब हम क्या करेंगे, शुरुआत में मैंने तीन फंदे सीधे लिए हैं तो लास्ट में भी मेरे तीन फंदे सीधे ही होने चाहिए, तो ये तीनों फंदे हम सीधे बुन लेंगे। इस तरह से हमारी ये फर्स्ट रो जो कि राइट साइड से है ये कंप्लीट हो जाएगी। ये हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। अब हम डिजाइन की सेकंड रो पर आ गए हैं। डिजाइन की सेकंड रो में हम क्या करेंगे, जो फंदे हमारे बुने हुए हैं ये तीन फंदे, इन तीनों फंदों को हम क्या करेंगे, ऐसे ही उल्टा बिन लेंगे। तीन फंदे हम क्या करेंगे, उल्टे बना लेंगे। ये तीन फंदे हमारे उल्टे बन गए। अब ये क्या करेंगे हम, ये जो हमारा स्लिप किया हुआ फंदा है इसको हम स्लिप कर लेंगे। अब ये जो बीच में एक फंदा बना हुआ है, ये तीन के बीच ये तीन फंदे हैं, ये एक ये स्लिप किया हुआ है, एक ये स्लिप किया हुआ है, इसके बीच का जो ये फंदा है इस फंदे को हम ऊन को पीछे ले जा करके इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। ऊन को फिर अपनी तरफ लाएंगे और स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे। ये छह फंदों की डिजाइन बैक साइड से हो गई है। किस तरह से बनाएंगे, तीन फंदे हम उल्टे बिनेंगे, स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे, उनको पीछे की तरफ ले जाएंगे और एक फंदा उल्टा वो सीधा बिन लेंगे। सीधा बुनने के बाद फिर उनको अपनी तरफ आगे लाएंगे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। फिर से देखिए हमने कैसे बनाया है। ये ऊन हमारा ऐसे ही रहेगा, तीन फंदे हम उल्टे बिनेंगे। देखिए तीन हमने पहले फंदे उल्टे बिने थे, वैसे ये तीन फंदे हम उल्टे बिन लेंगे। ये एक, दो और ये तीन, तीन फंदे हम उल्टे बिन लेंगे। स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। अब ये जो बीच, जो बीच का फंदा है इस फंदे को हमें सीधा बुनना है, तो उनको पीछे की ओर ले जाएंगे और इस फंदे को सीधा बुन लेंगे। उनको अपनी तरफ ले आएंगे और स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे। ये छह फंदों की डिजाइन हो गई बैक साइड से। अब फिर ये शुरुआत में हमने तीन फंदे उल्टे बनाए थे, लास्ट में भी इन तीनों फंदों को हम उल्टा ही बिन लेंगे। ये तीनों फंदे हम उल्टे बिन लेंगे और हमारी ये सेकंड रो कंप्लीट हो जाएगी। डिजाइन तो वास्तव में ये टू ही रो की है, ये मैंने डिजाइन एक बार बना ली है, लेकिन अब जब हम डिजाइन बनाएंगे तो ये डिजाइन की जगह चेंज हो जाएगी। जो ये डिजाइन है ये डिजाइन यहाँ हो जाएगी और ये तीन फंदे जो एक जैसे हैं वो यहाँ पर हो जाएंगे। तो डिजाइन की जगह चेंज होने के कारण ये तीन, ये टू रो की जगह four row की डिजाइन हो जाएगी।
अब हम फिर से डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करते हैं, यानी कि हम डिज़ाइन की थर्ड रो स्टार्ट कर रहे हैं। डिज़ाइन की थर्ड रो जो कि राइट साइड से है, क्या करेंगे हम, ऊन का कलर चेंज कर लेंगे। पहले मैंने पर्पल कलर से बनाया था, अब हम वाइट कलर ले लेंगे। अब क्या करेंगे, ये तीन फंदे सीधे बुने हुए थे, इन तीनों को हम सीधा नहीं बुनेंगे। जो ये डिज़ाइन है वो यहाँ पर डिज़ाइन बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने क्या किया था, एक फंदा स्लिप किया था, तो यहाँ हम एक फंदा स्लिप कर लेंगे और स्लिप करने के बाद बीच वाला फंदा हमने बिना था तो इस वाले फंदे को हम बिन लेंगे और ये इसके बाद वाला फंदा स्लिप कर लेंगे। यानी ये डिज़ाइन हमारी इधर आ गई है। अब इधर के जो तीन फंदे सीधे थे वो यहाँ पर चेंज हो जाएंगे। ये तीनों फंदे हम एक कलर से सीधे सीधे बुन लेंगे। डिज़ाइन की जगह हमारी चेंज हो गई है। ये तीनों फंदे सीधे बुन लेंगे। अब ये थर्ड रो में सिक्स, अ, फंदों की डिज़ाइन ये हमारी कंप्लीट हुई, यानी सिक्स रो जो हमें बनाने, सिक्स फंदे जो बनाने हैं वो इस तरह से बनाने हैं। अब फिर इसी डि-, अ, डिज़ाइन को हम रिपीट करेंगे। कैसे करेंगे, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, ये दूसरा फंदा हम सीधा बुन लेंगे और तीसरा फंदा हम फिर स्लिप कर लेंगे। अब इसके बाद तीन फंदे हम सीधे बुन लेंगे। ये तीन फंदे हम सीधे बुन लेंगे। तो ये हमारे छः फंदे जो हमने बनाए हैं डिजाइन के, वही फंदे हमने यहाँ पर भी उसी तरह से रिपीट कर लिए हैं। शुरुआत में जैसे हमने फंदे लिए हैं वैसे यहाँ पर एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा बिनेंगे और ये लास्ट वाला फंदा स्लिप कर लेंगे, जैसे कि मैंने शुरू में किया है। इस तरह से ये हमारी थर्ड रो जो कि राइट साइड से है कंप्लीट हो जाएगी। अब हम डिजाइन की फोर्थ रो पर हैं जो कि बैक साइड से है। ये डिजाइन की लास्ट रो है। स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे, उनको पीछे की तरफ ले जाएंगे और ये जो बीचों बीच वाला फंदा है इसको सीधा बुन लेंगे। उनको फिर अपनी तरफ लाएंगे, स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। ये तीनों फंदे उल्टे ही बिने जाएंगे। ये छह फंदे हमने इस तरह से बना लिए हैं। क्या किया है, पहला फंदा स्लिप किया है, दूसरा फंदा उनको आगे पी-, पीछे की तरफ करके सीधा बुना है, उनको अपनी तरफ करके इसके बाद वाला फंदा स्लिप किया है और फिर तीन फंदे उल्टे बिन लिए हैं। इसी तरह से हमें आगे भी बनाना है। क्या करेंगे हम, स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे, बीचों बीच वाला फंदा जो है हमारा इस डिजाइन में सीधा बनता है, उनको आगे करेंगे, बीचों बीच वाला जो फंदा है, तीन फंदों के बीच वाला, तीन फंदों में जो बीच वाला फंदा उसको सीधा बुन लिया और अपनी तरफ उन कर लिया। स्लिप किया हुआ फंदा फिर स्लिप कर देंगे और तीनों फंदे उल्टे बिन लेंगे। पूरी रो हम इसी तरह से बनानी है। ये स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे, इस फंदे को उनको आगे करके सीधा बुन लेंगे और फिर उनको अपनी तरफ करके स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। इस तरह से हमारी रो फोर्थ रो जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। फ्रेंड्स, यहाँ पर फोर रो बना करके मैंने एक बार डिजाइन कंप्लीट कर रही कर ली है।
बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है और इस डिज़ाइन को आप अगर अपने किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट में डालेंगे तो आपके प्रोजेक्ट की शान बढ़ जाएगी। तो फ्रेंड्स, एक बार मैं फिर आपको four row बिन करके दिखा देती हूँ कि मैंने डिज़ाइन कैसे बनाई थी। तो four row फिर से बिन रही हूँ, राइट साइड से शुरू करेंगे। पहले तीन फंदे ऊन का कलर मैंने चेंज कर लिया, इससे पहले मैंने वाइट से बिना था और शुरुआत मैंने पर्पल कलर से की थी। Four row जो बनाते हैं उसमें टू रो शुरू की हम पर्पल कलर से बनाते हैं और इसके बाद की टू रो जो है डिजाइन की वो वाइट कलर से मैंने बनाई है। तो देखिए, मैं चाहती हूँ कि आप इस डिज़ाइन को देखकर मेरे साथ ही बुनाई करें तो बहुत ही अच्छा लगेगा और आपकी डिज़ाइन भी गलत नहीं होगी। तो देखिए क्या करेंगे, हम तीन फंदे बिन लेंगे सीधे और इसके बाद एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे। इस तरह से छह फंदे हो जाएंगे। फिर ऐसे ही बनाएंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे। इसके बाद फिर तीन फंदे हम सीधे बना लेंगे। इस तरह से हमारी डिज़ाइन की फर्स्ट रो कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिए, ये मेरी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब डिज़ाइन की सेकंड रो पर हैं। क्या करेंगे हम, तीनों फंदे जो हैं ये हम उल्टे बिन लेंगे, जो हमने आगे से सीधे बुने थे राइट साइड से, तीनों को उल्टे बिन लेंगे। स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। अब बीच जो तीन फंदों में दो फंदे स्लिप किए हुए, बीचों बीच में एक फंदा बुना हुआ है, उस फंदे को हम क्या करेंगे, उनको पीछे करके उस फंदे को सीधा बुन लेंगे। फिर उनको अपनी तरफ करके स्लिप किए फंदे को स्लिप कर लेंगे। इस तरह से हमें छः फंदे बनाने हैं। फिर ऐसे ही करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, उनको पीछे की तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, उनको अपनी तरफ करेंगे, स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे और इसके बाद तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। इस तरह से हमारी सेकंड रो जो कि बैक साइड से है कंप्लीट हो जाएगी। अब हम डिजाइन के थर्ड रो पर हैं, उनका कलर चेंज करेंगे। क्या करेंगे, यहाँ पर तीन फंदे सीधे हैं इसलिए इस तरह से नहीं बनाएंगे, ये तीनों फंदे हम भी यहाँ पर बनाएंगे और ये वाले तीनों फंदे हम यहाँ पर बनाएंगे। तो क्या करेंगे, पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, बीच वाला फंदा सीधा बुन लेंगे, फिर एक फंदा स्लिप कर लेंगे। अब इन तीनों फंदों को हम सीधा सीधा बुन लेंगे। ये तीन फंदे सीधे सीधे बुन लेंगे। डिजाइन की जगह चेंज हो गई है इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं। फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे और इन तीन फंदों को सीधा सीधा बुन लेंगे।
फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे और लास्ट वाला फंदा भी स्लिप कर लेंगे। इस तरह से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो जाएगी। अब हम डिजाइन की लास्ट रो यानी फोर्थ रो पर आ चुके हैं, जो कि बैक साइड से है। स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे, उनको पीछे ले जाएंगे। ये जो बीचों बीच का बिना हुआ फंदा है इसको सीधा बुन लेंगे, उनको अपनी तरफ लाएंगे, स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे और तीनों बुने फंदों को हम उल्टा उल्टा बिन लेंगे। इस तरह से इन तीन फंदों की डिजाइन बैक साइड में इस तरह से बनाई जाएगी। जैसे ये छह फंदे हमने बनाए हैं, ऐसे ही डिजाइन रिपीट की जाएगी। ये स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे, उनको पीछे ले जाएंगे, बीचों बीच का बुना हुआ फंदा सीधा बुन लेंगे, उनको अपनी तरफ लाएंगे, फिर स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे और फिर ये जो तीन फंदे इन तीनों फंदों को उल्टा उल्टा बिन लेंगे। लास्ट का फंदा, लास्ट में जो तीन फंदे हैं उनमें स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे, उनको पीछे ले जाएंगे और जो बिना हुआ फंदा है उसको सीधा बुन लेंगे, फिर लास्ट वाला फंदा स्लिप कर लेंगे। इस तरह से हमारी फोर्थ रो भी कंप्लीट हो गई है और डिजाइन इस तरह से बन करके तैयार हो गई है। यह हमारी डिजाइन तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, आपने देखा कि ये कितनी खूबसूरत डिजाइन है और इसको बनाना भी कितना आसान है। इसे बिगनर्स भी आसानी से बना सकते हैं। तो फिर क्यों ना आप भी इस डिज़ाइन को अपने घर के किसी न किसी स्वेटर में अवश्य डालें। तो फिर मिलते हैं कल एक नई डिज़ाइन के साथ, एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए Jai Mata Di.